जारकन वधान सभाचुनाव के रण शेत्र में अब सबकी नजर संताल शेत्र पटी की है संताल को जारकन मुक्ती मोचा का गड़ भी माना चाता है लेकिन उसमें सेंध लगाने की कोशिश बीजेपी लगातार करते रही है राजी के मुख्यमंत्री रगवरदास ने अपने कारेकाल के दोरान नसर्फ संताल का सबसे स्यादा दोरा किया बलकि कई मंच से इस शेत्र के पिछड़ेपन के लिए जेमें और सोरेन परिवार को सम्मेवार भी ठहराया सीम संताल को जेमें मुक्त करने की बात करते रहे हैं ऐसे में संताल का चुनाव रगवरदास और हिमद सोरेन की राजनीतिक रडनीतिका अम्तिहान लेने वाला है जेमें का दावा है कि संताल की जनिता उसका साथ सरूर देगी 2014 के विद्धान सभाचुनाव में दिमका से हिमन्सोरेन की हार और लोक सभाचुनाव 2019 में दिमका से शिवु सोरेन की अप्रत्याशित हार के बावजूद संताल को लेकर जेमें के इस दावे के पीछे वाजब कारण भी है दरसर राज्य बनने के बाद से संताल में जेमिम ने लगातार अपनी सीटे बढ़ाई है साल 2000 में जेमिम के पास मात्रुच 6 सीटे थी ये साल 2005 में 9, साल 2009 में 10 और 2014 में ये संख्या 14 पहुँच गई संताल के शुकारी पाड़ा बरहेट और लिट्टी पाड़ा ऐसी सीटे हैं जहां जेमिम अब तक अजय साबित रहा है तो इस बार बीजेपी चाहेगी कि संताल में सेंध लगाए और जो सीटे लगातार कबजे में रही है जेमिम के उन सीटों पर भी बढ़त बनाई जा सके और लगातार इस दौरा भी होता रहा है सीएम का चलते हैं अपने सहियोगी विनीद के पास इस वक्त हमारे साथ जुड़े वे हैं विनीद अब संताल की बारी है अगर कल के चौते फेज के वोटिंग के बाद की हम बात करें तो पांच में चरण में संताल सब के लिए एहम होगा और सबसे एहम तो ये कि बीजेपी संताल में सेंध लगाने के पुर्जोर कोशिश में जुटी भी है और प्रधान मंत्री भी जबाएंगे तो नौ सीटें उनके रडार पर होंगी जहां से वो इन नौ सीटों को साथ सके विनीत आवाज मिल रही है आपको जी विनीत मेरा सवाल ये है कि अब जो है सबकी नजरे संताल पटिकी है और गड़ मान जाता है अब बीजेपी जरूरा इस बार चाहेगी क्योंकि लोक्सभाश चुनआओं से उतसाहित है जिस तरह के परिणाम मिले उतसे बीजेप कि वुद्धान सभाश चुनआओं है और चाहेगी बीजेपी का पूरा फोकस संथाल के इलाके में रहा है लगतार मुख्यमंत्री भी पिछले तीन दिनों से फोर्थ फेज के चुनाओ प्रचार के दोरान भी संथाल में आकर दुमका में रह रहे हैं और यहां के लोगों से यहां के जो कार करता है बीजेपी के उन से एक एक करके feedback ले रहे हैं जमेनी हकीकत क्या है इन सारी चीजों के जानकारी CM भी ले रहे हैं और एक एक करके जो बड़े लीडर हैं उनका अब दुमका के शेत्र में आना यहां पर प्रचार करना और यहां के लोगों से मिलना जुलना काफी बढ़ गया है तो कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि ये उस कोशिश के रूप में ये कदम है कि जिस तरह से लोकसभा में संथाल में बीजेपी ने सेंध मारने में काम्याबी हासिल की थी उसी तरज पर विधानसभा चुनाव में भी संथाल क्योंकि काफी एहम है इस दृष्टी कोण से भी क् यहां की जो सीटे हैं अब तक का जो परिद्रिश रहा है तो जेमिम का गड़ माना जाता है संथाल और यहां पर कई ऐसी सीटे हैं जहां पर काफी लंबे समय से जेमिम का कबजा रहा है आप देखें कि शिकारी पाड़ा ऐसी सीट है यहां से लगभग चार दशक से जेमिम तिमोर्चा ने किसी को यहां पर मौका नहीं दिया है लेकिन अब जब और यही वज़ा है शायद कि प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जब आज यहां पहुंचेंगे संताल के लिए जो सीटे हैं संताल पर फोकस रहेगा और उन्होंने भी मतलब जितनी भी पहले कि आगर बात कर ले सीम रगवर्दास जहां भी गये उन्होंने संताल पर फोकस किया और प्रधान मंतरी का दौरा भी खास फोकस होगा और हेमंत के इलाके में उनकी सभा होनी है तो जाहिर तो पर यह इशारा साफ है कि संताल में सेंद लगानी है इसवार बिल्कुल आरती अगर आप देखे इस पूरे राजनीतिक घटना करम को तो संताल पर काफी फोकस रहा है बीजेपी का और आज अब से कुशी देर बाद संताल की धरती से दौमकाप में प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी और बीजेपी के सबसे वरिश्ट नेता फिलाल जो इ अरेंदर मोदी वो यहां से अब ही कुशी देर बाद हुकार भरेंगे और संताल की जो सीटे हैं उसको साधने की कोशिश दुमका के हवाई अड़े से की जाएगी तो कहीं ना कहीं ये कोशिश है कि जो संताल में सीटे हैं उनमें ज्यादा से ज्यादा सीटों पर बीजेप को मिले क्योंकि आप देखें तो कई ऐसी सीटें हैं संथाल में इसमें 2014 में नेक टू नेक फाइट रही थी और काफी दिल्चस्प मुकाबले में बीजेपी को जीत हासिल हुई थी चाहे राजमहल की सीट की बात करें हम या फिर दुमका की सीट की जहां से हिमंत सोरेन एक बा अगर हम विखराव की बात करें तो जेवियम ने यहां से अपना प्रत्याशी दे दिया है और जो आदिवासी कंडिडेट हैं यहां पर जेवियम के दिये हुए वो कितना बड़ा फैक्टर साबित होते हैं इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए बीजेपी एक अलग और नीती पर लगातार यहां पर काम कर रही है और जब चुनाओं होंगे तो बीजेपी इन सारी चीजों को कैश करने के मूड में जरूर होगी और बीजेपी की भरपूर कोशिश होगी कि संथाल की जादा से जादा सीटे वो भी जीत पाए बिलकुल विनी तो बड़ी बा बीजेपी की जो भीड यहां पर आने वाली है वो बोट में भी कनवर्ट हो बिलकुल आर्थी आप लगतार देखें कि जितनी भी सभाएं हो रही है उसमें भीड काफी अच्छे उमड रही है बीजेपी के द्वारा चाहे अन्य राजनितिक दलों की आजसू की बात करें हम जेमिम की बात करें या कॉंग्रेस की लेकिन सबसे बड़ा फैक्टर यह हो कि ये काफी सुखत संदेश है और अच्छा संकेत इसलिए भी है क्योंकि अगर ये भीड वोट में कनवर्ट होती है तो जो मार्जिन है पिछले बार से वो काफी ज्यादा हो सकता है और कई ऐसी सीटे हैं जहां पर कड़े मुकाबले में बीजेपी को शिकरस्त कानी पड़ है बीजेपी तो 2014 से इसलिए तो देखना होगा कि जिस तरह से तैयारियां पहले से की गई थी संताल साधने को लेकर मुक्यमंतुरी रगवर्दास त्वारा और बीजेपी के तमाम कारे करता और समर्टक लगे वे थे अब बारी है वोटिंग की हालाकि पाचमें चरण में स क्रिया आवे नहीं ते